मुंबई के 10 सबसे मशहूर लोग जिनके विदेशों में भी लोग दीवाने हैं। नंबर 10 Alia Bhatt. Alia Bhatt को बॉलीवुड की सबसे टैलेंटेड और वर्सेटाइल अभिनेत्रियों में शुमार किया जाता है। मुंबई में जन्मी आलिया ने स्टूडेंट ऑफ द ईयर से अपना फिल्मी सफर शुरू किया, लेकिन हाईवे और उड़ता पंजाब जैसी फिल्मों में अपनी दमदार अदाकारी से सभी का दिल जीत लिया। आलिया का चार्म और मासूमियत, साथ ही उनकी एक्टिंग की गंभीरता उन्हें नई पीढ़ी की सबसे पॉपुलर एक्ट्रेसेस में से एक बनाते हैं। नंबर 9 रणवीर सिंह। 6 जुलाई 1985 को मुंबई में पैदा हुए रणवीर सिंह आज के समय में बॉलीवुड के सबसे पावरफुल और एनर्जेटिक एक्टर्स में गिने जाते हैं। बैंड बाजा बारात से शुरुआत करने वाले रणवीर ने अपने यूनिक स्टाइल, जबरदस्त एनर्जी और बेहतरीन एक्टिंग से इंडस्ट्री में अपनी खास पहचान बनाई है। नंबर 8 Mukesh Ambani. रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन और दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक Mukesh Ambani का मुंबई शहर में बहुत बड़ा योगदान है। उनका निवास स्थान एंटीलिया दुनिया के सबसे महंगे घरों में से एक है। Mukesh Ambani ने इंडस्ट्री में क्रांति लाते हुए रिलायंस जियो के माध्यम से देश को डिजिटल दुनिया से जोड़ा। मुंबई की अर्थव्यवस्था में उनका योगदान इतना महत्वपूर्ण है कि उन्हें शहर का टाइकून कहा जाता है। नंबर 7 Ranbir Kapoor. फिल्मी परिवार से होने के बावजूद Ranbir Kapoor ने अपनी मेहनत और काबिलियत के दम पर खुद को बॉलीवुड में स्थापित किया है। उन्होंने सांवरिया से फिल्मी करियर की शुरुआत की थी और ये जवानी है, दीवानी, बर्फी और संजू जैसी फिल्मों में अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस से फैंस का दिल जीत लिया। उनकी एक्टिंग स्किल्स और रोल्स में विविधता ने उन्हें इंडस्ट्री के सबसे टैलेंटेड एक्टर्स में शुमार किया है। रणबीर की खासियत है कि वो हर रोल में खुद को इतनी बखूबी ढाल लेते हैं कि दर्शकों को हर बार कुछ नया देखने को मिलता है। नंबर 6 उद्धव ठाकरे। मुंबई में राजनीति की जब बात होती है तो उद्धव ठाकरे का नाम सबसे प्रमुखता से लिया जाता है। उद्धव ठाकरे का जन्म 27 जुलाई 1960 को मुंबई में हुआ और वह महाराष्ट्र के एक बड़े राजनीतिक परिवार से ताल्लुक रखते हैं। बाल ठाकरे के बेटे उद्धव शिवसेना के नेता और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। उन्होंने अपने राजनीतिक करियर में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए और मुंबई के विकास में उनका बड़ा योगदान रहा है। उद्धव की सरल और सौम्य पर्सनैलिटी उन्हें जनता के बीच काफी लोकप्रिय बनाती है। नंबर 5 Deepika Padukone. Deepika Padukone का बॉलीवुड में कोई सानी नहीं है। ओम शांति ओम से धमाकेदार एंट्री करने के बाद उन्होंने एक के बाद एक हिट फिल्में दी। पद्मावत, कॉकटेल, चेन्नई एक्सप्रेस जैसी फिल्मों में दीपिका ने अपनी दमदार परफॉर्मेंस से खुद को एक बेहतरीन अभिनेत्री के रूप में स्थापित किया। दीपिका की खूबसूरती, टैलेंट और सादगी ने उन्हें बॉलीवुड की टॉप एक्ट्रेसेस में जगह दिलाई है। वो अपने हर किरदार में कुछ नया जोड़ती हैं और हर बार दर्शकों को सरप्राइज करती हैं। नंबर 4 Ajay Devgan. बॉलीवुड के सिंघम कहे जाने वाले Ajay Devgan ने अपने करियर की शुरुआत फूल और कांटे जैसी धमाकेदार फिल्म से की थी। मुंबई में पले बढ़े Ajay Devgan का नाम आज एक्शन हीरोज की लिस्ट में सबसे ऊपर है, लेकिन उनकी एक्टिंग की रेंज काफी वर्सेटाइल है। गोलमाल, तान्हाजी और दृश्यम जैसी फिल्मों में उन्होंने एक्शन के साथ साथ इमोशनल और कॉमिक रोल्स में भी खुद को साबित किया है। अजय का शांत स्वभाव और उनका ऑन स्क्रीन एटीट्यूड उन्हें बाकी एक्टर्स से अलग करता है। नंबर तीन, श्रद्धा कपूर। मुंबई में जन्मी श्रद्धा कपूर ने आशिकी टू से अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत की और फिर बागी, स्त्री और छिछोरे जैसी फिल्मों में अपनी अदाकारी से फैंस का दिल जीत लिया। श्रद्धा का चार्म और नेचुरल एक्टिंग स्टाइल उन्हें युवाओं के बीच खासा पॉपुलर बनाता है। उनकी सादगी और मासूमियत, साथ ही उनकी बहुमुखी प्रतिभा ने उन्हें इंडस्ट्री में एक भरोसेमंद नाम बना दिया है। आज श्रद्धा बॉलीवुड की सबसे पॉपुलर और लव्ड अभिनेत्रियों में से एक हैं और स्त्री टू के ब्लॉकबस्टर होने के साथ तो उनके फैंस की संख्या दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। नंबर ratan tata. भारत के सबसे प्रतिष्ठित बिजनेसमैन में गिने जाने वाले ratan tata का नाम सिर्फ बिजनेस जगत में ही नहीं बल्कि समाज सेवा में भी सबसे आगे है। उनका जन्म मुंबई में 28 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था। ratan tata टाटा ग्रुप के चेयरमैन रहे हैं और उनके नेतृत्व में टाटा ने कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में अपनी जगह बनाई। उन्होंने अपनी कंपनी को सिर्फ मुनाफे के लिए नहीं चलाया बल्कि समाज के विकास के लिए भी कई अहम कदम उठाए। ratan tata की सादगी और उनके समाज सेवा के कार्य उन्हें लाखों लोगों का आदर्श बनाते हैं। नंबर एक, Sachin Tendulkar. क्रिकेट के मैदान पर Sachin Tendulkar से बड़ा नाम शायद ही कोई हो। मुंबई में पले बढ़े सचिन ने कम उम्र में ही भारतीय क्रिकेट टीम के लिए खेलना शुरू किया और जल्द ही क्रिकेट के भगवान के नाम से पहचाने जाने लगे। उन्होंने क्रिकेट के लगभग हर बड़े रिकॉर्ड को तोड़ा और अपना नाम हमेशा के लिए इतिहास में दर्ज करवा लिया। सचिन की सबसे बड़ी खासियत उनकी खेल के प्रति निष्ठा और खेल भावना थी, जो उन्हें बाकी खिलाड़ियों से अलग करती थी। अब यहाँ तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।